दोस्तों अगर आप सुबह उठकर खाली पेड गुड़ खाते हैं और उपर से गुनगना पानी पीते हैं तो इससे आपको बहुत सारे चौंकाने वाले सवास्तेलाब मिलेंगे सबसे पहला फायदा आपको ये होगा कि इसे आपके पूरे शरीर की अंदर से सफाई होगी गुड़ कुदरती रूप से शरीर की सफाई करता है इसे खाने से लीवर, फेपड़े, सांस की नली, आंतें, पेट और खाने की नली इन सभी अंगों की अंदर से सफाई होती है प्रदूशी जगह पर रहते हैं जैसे दिल्ली वगेरा में तो आपको रुजाना गुड़ जरूर खाना चाहिए। इससे आपके शरीर के अंदर से सभी जहरीले पदार्त बाहर निकल जाते हैं। गुड़ खाने का दूसरा फाइदा आपको ये होगा कि इससे आपका पेट खुल कर साफ होने लगेगा। कबज की समस्या ठीक हो जाएगी। गुड़ पेट में पाचक रसों को सक्रिय कर देता है, एक्टिवेट कर देता है, जिससे खाना सही ढंग से हजम होता है और पेट खुल कर साफ होता है। गुड़ खाने का तीसरा फाइदा आपको ये होगा कि इससे आपका खुन साफ होने लगेगा। गुड़ खुन साफ करके सवास्ते को बढ़ाता है, जिससे बीमारियों के होने का खत्रा कम होता है। गुड़ खाने का चौता फाइदा आपको ये हो कि इससे आपकी immunity strong हो जाएगी गुड में zinc, selenium और anti-oxigents होते हैं जो शरीर की बीमारियों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाते हैं इससे आपको किसी भी तरह के infection के होने का खत्रा कम हो जाता है अगर आपको सर्दी जुकाम हो जाए तो गुड को गरम पानी में घोल कर इसे गरम गरम पी लें इससे आपका सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा क्योंकि गुड गरम होता है और शरीर के अंदर जाकर गरमाहट देता है इससे सर्दी जुकाम भाग जाता है महिलाईं अगर रुजाना गुड का सेवन करती है तो उन्हें माहवारी के दौरान होने वाली तकलीफ से छुटकारा मिल जाता है माहवारी के दौरान जो पेट में दर्द होता है रेगुलरली गुड खाने से वह दर्द नहीं होता गुड खाने का पांचवा फाइदा आपको ये होगा किससे आपके शरीर में खून की कमी दूर हो जाएगी गुड में आईरन और फॉलेट होता है जो शरीर में खून की कमी को दूर करते हैं गुड खाने से शरीर में हीमो गलोबिन की मातरा बढ़ जाती है गर्भवती महिलाओं को गुड जरूर खाना चाहिए क्योंकि गर्भावस्था के दौरान अक्सर उनके शरीर में खून की कमी हो जाती है लेकिन रोजाना गुड खाने से उनके शरीर में खून की कमी नहीं होगी गुड़ खाने का छटा फाइदा आपको ये होगा कि इससे आपकी आंते मजबूत बनेगी क्योंकि इसमें मैगनीशियम होता है जो इंटेस्टैनल स्ट्रेंथ को बढ़ाता है 10 ग्राम गुड़ में 16 mg मैगनीशियम होता है गुड खाने का साथवा फाइदा आपको ये होगा कि इससे आपके शरीर का तापमान सही रहेगा गुड नॉर्मल बॉडी टेंपरेचर को मैंटेन करने में मदद करता है गुड़ खाने का आठवा फाइदा आपको ये होगा कि इसे आपका बलड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा गुड़ में पुटाशियम और सोडियम उचित मातरा में होते हैं जो नॉर्मल बलड प्रेशर को बनाए रखने में मदद करते हैं गुड़ खाने का नौवा फाइदा आपको ये होगा कि अगर आपको कोई सांस की समस्या है तो इससे वह समस्या ठीक हो जाएगी। गुड़ का नियमित सेवन करने से अस्तमा और ब्रॉंकाइटिस जैसी समस्याओं में बहुत अराम मिलता है। गुड़ खाने का दस्वा फाइदा ये होगा कि इससे आपके जोड़ों का दर्द ठीक हो जाएगा। कि इससे आपके शरीर में कमजूरी दूर होती है। जो नॉर्मल सफेज चीनी होती है उस चीनी में सिंपल कार्बो हाइडरेट होते हैं जो एकदम से हजम होकर तुरंत खून में पहुंच जाते हैं और तुरंत उर्जा देते हैं। लेकिन यह उर्जा थोड़े समय के लिए होती है। इसके वी प्रित गुड में कमपलेक्स कार्बो हाइडरेट होते हैं जो धीरे धीरे हजम होकर धीरे धीरे खून में मिलते हैं और शरीर को लंबे समय तक उर्जा देते हैं। इसका यह मतलब भी है कि गुड खाने से शुगर लेवल एक अदम तेजी से नहीं बढ़ता है क्योंकि इसमें मौजूद शुगर धीरे धीरे खून में मिलती है जो लंबे समय तक शरीर को उर्जा देती है। इससे आपको पूरे दिन में जो थकान महसूस होती है उससे राहत मिलती है। गुड एक कुद्रती डायूरेटिक है यानि यह पशाब की मातरा को थोड़ा सा बढ़ा देता है। इससे पशाब के रास्ते में होने वाला इंफेक्शन नहीं होता। यह यूरिन बलैडर में होने वाली सूजन को भी घटा देता है। दोस्तों आपको गुड के इतने सारे फाइदों के बारे में पहले पता था या नहीं। मुझे जरूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।